अगर आप इंजीनियर बनना चाहते हैं और आपको नहीं समझ में आ रहा है कि इंजीनियर कैसे बन सकते हैं, कौन सा सबजेक्ट lena chahiye, तो दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरा प्रोसेस मैं बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से इंजीनियर बन सकते हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो देखो गाइस, सबसे पहला जो स्टेज होता है, जो सबसे पहला स्टेप होता है वो क्लास टेंथ के बाद शुरू हो जाता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि क्लास टेंथ के बाद आपको सब्जेक्ट चूज करनी होती है। तीन स्ट्रीम्स होती है, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस। जिस स्टूडेंट को जिस भी फील्ड में अपना करियर बनाना होता है उस अकॉर्डिंग वो सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं। लेकिन हम लोग यहाँ पे बात करें इंजीनियर की कि इंजीनियर बनने के लिए कौन सा सबजेक्ट lena chahiye. तो देखो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपका सपना है इंजीनियर बनने का, तो दोस्तों क्लास टेंथ के बाद आपको साइंस स्ट्रीम चूज करनी पड़ेगी। जी हाँ, आर्ट्स लेके या फिर कॉमर्स लेके आप इंजीनियर नहीं बन सकते, आपको साइंस ही लेना पड़ेगा। एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि class 11th के साइंस स्ट्रीम में आपके दो ग्रुप्स होते हैं, एक मैथ्स ग्रुप होता है, एक बायो ग्रुप होता है। मैथ्स ग्रुप में आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, इसके अलावा कोई लैंग्वेज हो सकता है, हिंदी हो सकती है। उसी तरीके से बायो ग्रुप में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इसके अलावा इंग्लिश और कोई लैंग्वेज हो सकता है, यानी कि मैथ्स और बायो का बस फर्क होता है। तो अगर आपको इंजीनियर बनना है तो दोस्तों आपको मैथ्स ग्रुप लेना है। जी हाँ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, इंग्लिश ये आपके होने चाहिए सब्जेक्ट, और इन्हीं सब्जेक्ट से आपको क्लास ट्वेल्व पास करना पड़ेगा। अगर आपने मैथ्स नहीं लिया है तो दोस्तों आप इंजीनियर नहीं बन पाएंगे। अब मान लेते हैं कि आपने क्लास ट्वेल्व पास कर लिया, उसके बाद क्या आगे का प्रोसेस है। तो देखो गाइस, सबसे पहले तो आपको कोशिश करना है कि क्लास ट्वेल्थ में आपकी मिनिमम 75% मार्क्स होने चाहिए, ताकि आप आईआईटी जैसे जो संस्थान है वहां से भी अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर सके। अगर आपके मार्क्स थोड़े से कम है तब भी आप इंजीनियर बन सकते हैं, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों आपको आईआईटी से पढ़ाई करने का मौका नहीं मिलेगा, इसलिए आप कोशिश कीजिए कि बोर्ड एग्जाम की अच्छी से तैयारी कीजिए और 75% मार्क्स लाने की कोशिश कीजिए। क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद दोस्तों आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। हमारे देश में बहुत तरीके के कॉलेज है जहां पे आप एडमिशन लेके अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर सकते हैं, जिसको बीटेक भी बोलते हैं। तो दोस्तों आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। उसमें आपके एंट्रेंस एग्जाम में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स से ही रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं जो आपने class 11th और क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है। इसीलिए class 11th class ट्वेल्थ में पढ़ाई अच्छी से करनी बहुत ज़रूरी है। तो आपको एंट्रेंस एग्जाम में जैसी आपकी रैंक आएगी उस अकॉर्डिंग दोस्तों आपको कॉलेज मिलेगा। आप चाहें तो किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से भी आप अपनी बीटेक यानी कि इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर सकते हैं। बस फ़र्क ये होता है कि अगर आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज से इंजीनियरिंग की पढ़ाई करें तो आपकी फ़ीस थोड़ी सी कम होती है। वहीं पर अगर आप किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से बीटेक की पढ़ाई करें तो दोस्तों आपकी फ़ीस थोड़ी ज़्यादा होती है। अगर आपको बीटेक की फ़ीस के बारे में जानना है तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, वो वीडियो आप देखिएगा, आपको उस वीडियो में पूरी डिटेल मिल जाएगी। जो बीटेक का कोर्स होता है यानी कि जो इंजीनियरिंग की पढ़ाई होती है, ये दोस्तों होती है चार साल की। अगर आप क्लास ट्वेल्व के बाद बीटेक कर रहे हैं तो ये चार साल का आपका कोर्स होगा। चार साल में आपकी इंजीनियरिंग खत्म हो जाएगी, यानी कि आप इंजीनियर बन चुके होंगे।
उसके बाद बात आती है जॉब की। तो देखो गाइस, जॉब डिपेंड करता है कि आपने कहाँ से अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है, इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप अच्छे कॉलेज से इंजीनियरिंग की पढ़ाई कीजिए ताकि आपकी जॉब प्लेसमेंट हो जाए। जॉब प्लेसमेंट होने का मतलब होता है कि आपकी जॉब लग जाती है कॉलेज में पढ़ाई ख़त्म होते तक। इंजीनियरिंग का जो फाइनल ईयर होता है इसमें बाहर से कंपनीज आपके कॉलेज में आती हैं, वो आपका टेस्ट लेती हैं, एक तरह से इंटरव्यू भी आप कह सकते हैं। उसके बाद आपको जितना नॉलेज है, जितनी आपकी स्किल्स है, उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन हो सकता है, या फिर अगर आपको उस बारे में नॉलेज नहीं है तो दोस्तों आप सिलेक्ट नहीं भी हो सकते, ऐसा भी हो सकता है। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आपको अच्छी तरीके से पढ़ाई करनी पड़ेगी। अगर आपकी जॉब प्लेसमेंट नहीं होती तब भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी बीटेक की पढ़ाई कर लीजिए, उसके बाद आप बाहर से किसी भी कंपनी में ट्राई कर सकते हैं और वहाँ पे आप जॉब पा सकते हैं। तो यही पूरा प्रोसेस है इंजीनियर बनने का। मैंने एक और वीडियो बनाई है कि आईआईटी के बाद आपको कितनी सैलरी मिलेगी, इंजीनियर बनने के बाद आपको कितनी सैलरी मिलेगी, और भी कई तरीके के वीडियोस है। तो सभी वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में पिन कर दूंगा, आप वो वीडियोस भी देखिएगा, आपको और बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों अब आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि कौन सा सबजेक्ट लेना है और किस तरीके से आप इंजीनियर बन सकते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और कमेंट करके ये भी बताइए कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching.